लटेस्ट वीडियो पाने के लिए पाउट प्लांग गुरुजी को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिपिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नमस्दक्तो स्वागत है आपको मारा यूट्यूब सैनल पाउट प्लांग गुरुजी में इसका टॉफिक है कि स्टिम टर्वाइन में इसेंट्रिशिटी क्या होता है और किस समय ये जो इसेंट्रिशिटी के भेलू बहुत इंपोर्टन रहता है और क्यूँ तो जानने के लिए वीडियो को स्किप ना करके एंड दक देखते रहिए टर्वाइन रोटर का सेंटर एक्सिस और आउटर डाइमेटर का अंदर में जो डेविएशन क्येट होगा उसको इसेंट्रिशिटी कहता है इसेंट्रिशिटी को यूज किया जाता है टर्वाइन का इनिसियल स्टाट अप के समय में टर्वाइन सुपरवाईजरी इंस्टुमेंटेशन के लिए eccentricity एक ठो मेजर रोल प्ले करता है eccentricity को मेजर किया जाता है जब टर्वाइन का rolling rpm slow रहता है यानि की 1 से 240 rpm का अंदर में eccentricity का monitor करने का man propose है जो टर्वाइन का साफ्ट है वो center में है की है नहीं वो confirm होने के लिए अगर eccentricity value हाई रहेगा तो टर्वाइन का जो साफ्ट है वो banana जैसे band रहेगा नहीं की pole जैसे straight रहेगा तो उस अंदर से हम लोकों पता लगा पाएंगे टर्वाइन का जो rotor है वो bow यानि की band होने का कारण है पहला कि जो mechanical bow fixing किया होगा cooling के बज़ा से एक create होता है नमबर 3 में देखेंगे gravity wow ये rotor का mask के बज़ा से create होता है तो ये extreme case में क्या होता है ना जो thermal या gravity wow turbine suddenly trip होने के बज़ा से या turning gear disengage होने के बज़ा से electricity rpm का अक्टो shuttle limit का अंदर में measure किया जाता है उस limit पार होने का बाद और ये requirement नहीं होता है electricity ज़्यादा होने से ये excessive vibration formation होगा और rotor to starter जो है उसमें contact होगा वो चीज़ को avoid करने के लिए हम लोगों monitor करता है eccentricity को eccentricity को आप accurately measure कर पाएंगे जब sap oil flame bearing के अंदर में create नहीं किया होगा उसी बग्त में तो आशा करता हूँ दोस्तो ये वाला वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर ये वाला वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए इसी तरह वीडियो पाने के लिए रहता हम दोस्तो थैंक्यू बाबाई फिर मिलेगें अगले वीडियो में